Hello children, good morning. How are you all? Fine. Okay, so in the last lecture we have completed up till ch, right? Now we will start with ज, है ना? छ के बाद क्या आएगा? ज। तो आज हम झ से शुरू होने वाले शब्दों को सीखेंगे, है ना? उसके इंग्लिश मीनिंग सीखेंगे। ये सब आपको याद रखना है। हमारी बुक में है ना, झ को झ से शुरू होने वाले शब्दों से जोड़ो। तो आपको पता होगा झ से कौन कौन से वर्ड्स हैं, तभी तो आप मैच कर पाओगे। तो आपको झ को कौन कौन से वर्ड से जोड़ना है वो हम सीखेंगे और उसके इंग्लिश मीनिंग्स भी सीखने हैं, है ना? मैच the following में आ सकता है, जैसे कि जग है तो जग को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, तो जग ही बोलेंगे। तो इस तरह से आपको मैच the following में आ सकता है, है ना? तो हम आज झ सीखेंगे। Okay children, so now let's start. See children, ये कौन सा पिक्चर है? जहाज, है ना? झ से जहाज। जहाज मीन्स होता है ship, S H I P, ship. आप लोग बैठे हो शिप में, है ना? तो जहाज मीन्स शिप। ओके, देखो चिल्ड्रन, ये कौन सा पिक्चर है? पहचाना? जलेबी, राइट। आप सबको अच्छी लगती है? हाँ, तो जलेबी मतलब होता है स्वीट इंडियन डिश, यस। पर जलेबी को इंग्लिश में बोलेंगे क्या? जलेबी को इंग्लिश में हम जलेबी ही बोल सकते हैं और हम लोग बोल सकते हैं rings with syrup. Okay, so ये हमारा हुआ जलेबी, झ से jalebi, that is Indian dish. Okay children, देखो चिल्ड्रन, ये कौन सा पिक्चर है? जग, राइट। तो झ से जग, है ना? झ से जग। तो जग को इंग्लिश में हम क्या बोलेंगे? जग ही बोलेंगे। Okay, J U G, jug. Okay, जग का स्पेलिंग आता है ना सबको, है ना? तो जे यू जी, जग। ओके, जग और उसका इंग्लिश मीनिंग हुआ jug. Okay children, now see children, ये कौन सा पिक्चर है? You can see the glasses full of juice, right? So झ से जूस, उसको हम इंग्लिश में जूस ही बोलते हैं। Orange juice, apple juice. Okay, तो इस टाइप के अलग अलग जूस होते हैं। आप लोगों ने ट्राई किए होंगे, है ना? आप लोगों ने पिए हैं? हाँ, तो हमें सबसे ज़्यादा इसकी रिक्वायरमेंट कब होती है? समर सीजन में, है ना?
You can see in the town also different different shops of juice are opening in the summer time, right? तो ज से हुआ juice, that is known as juice only. Okay, now see children, ये कौन सा पिक्चर है? झ से जाला। ओके, जो झाले होते हैं, है ना, so it is known as spider web, है ना। Home of spider is web, right. So उसको हम हिंदी में जाला बोलते हैं। आप लोग जानते हो ना स्पाइडर्स वेब, आपको ई एस में पढ़ने में आता होगा। Home of spider is web. What spider weaves? Web. Okay, so वो जो वेब बनाता है अपने रहने के लिए वो, और उस वेब में क्या होता है, इंसेक्ट्स जो होते हैं वो फंस जाते हैं, छोटे छोटे इंसेक्ट्स, तो वो उनको खाता है, है ना। सो स्पाइडर्स वेब, तो उसको हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे? स्पाइडर वेब को जाला। ओके, स्पाइडर्स वेब को हम हिंदी में बोलेंगे जाला। Okay children, now see children, ये कौन सा पिक्चर है? ज से जादूगर, है ना। जादूगर मीन्स होता है मैजिशियन। मैजिशियन क्या करता है? मैजिक शोज करता है, है ना। आप सबको मैजिक शो देखना बहुत पसंद होगा, है ना। टाउन में कहीं भी मैजिशियन शो होगा तो आप लोग देखने जाते हो, है ना। तो मैजिशियन, मैजिशियन होता है वो मैजिक शोज करता है। ओके, सो ज से होता है जादूगर। मैजिशियन को हम हिंदी में बोलते हैं जादूगर, that is magician. Okay children, now see children, ये कौन सा पिक्चर है? शूज का पिक्चर है, right. There are two shoes in the picture. तो हम उसको हिंदी में क्या बोलते हैं? जूते, है ना। जूते मीन्स शूज, राइट। जूते that is shoes. What is the spelling of shoes? S H O E S, है ना, शूज। जूते means shoes. Okay, now see children, ये कौन सा पिक्चर है? जैम, राइट। तो जाम को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? जैम, है ना। आप कभी-कभी ब्रेड पे लगा के खाते हो, different different types of jams आते हैं, फ्रूट जैम, है ना। सो ये है, इसको हम हिंदी में बोलते हैं जाम। ओके, सो और इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Jam. Okay,
Now see children, ये कौन सा पिक्चर है? झ से जंगल, है ना। झ से जंगल, that is forest. जंगल को हम क्या बोलेंगे? फॉरेस्ट बोलेंगे, है ना। झ से जंगल, that is known as forest in English. Okay,
देखो चिल्ड्रन, ये कौन सा पिक्चर है? आप लोग शायद पहचानते होंगे। ज से
Jamun means Java plum, है ना? आपने जामुन खाया होगा, है ना? So that is known as Java plum in English and in Hindi its name is jamun. Okay children? Okay children, you clear which words we learn from j? Okay. So हमने ज से जो वर्ड्स लर्न किए हैं और उनके इंग्लिश मीनिंग्स लर्न किए हैं वो आपको याद करने हैं। Okay, so we will meet in a next lecture with our new letter. Till that, bye bye, thank you.